So guys welcome back to my channel once again. तो आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे banknifty की प्राइस एक्शन और कल की प्लान। तो जैसा कि कल के वीडियो में मैंने आपको अलर्ट कर दिया था कि इस लेवल का अगर ब्रेकडाउन होता है तो हमें एंट्री नहीं लेनी है, वरना ट्रैप हो जाएँगे। और सेम कंडीशन आज यही हुआ यहाँ पर कि इवन 15 मिनट की कैंडल क्लोजिंग मिली हमें इस रेंज के नीचे और उसके बाद अगले ही पल सेलर्स ट्रैप हो गए। अगले ही पल मार्केट में एक बुलिश एंगल्फिंग आ गई और यहाँ पे सेलर ट्रैप हो गए। तो उम्मीद करता हूँ कि अगर आपने कल की वीडियो देखी होगी तो आज आपका पैसा बचा होगा। अगर आपका पैसा बचा है तो make sure you like this video and also subscribe to our channel और कमेंट में जरूर बताना। तो प्राइस एक्शन को देखोगे तो आपको मार्केट की साइकोलॉजी भी समझ में आएगी कि यहाँ पर सेलर को ट्रैप करने के बाद भी बायर्स ज्यादा ऊपर तक मार्केट को नहीं ले जा पाए, क्योंकि जब भी सेलर्स ट्रैप होते हैं मार्केट में एक अच्छा मोमेंटम अपसाइड आता है या फिर बायर्स ट्रैप होते हैं तो एक डाउनसाइड मोमेंटम अच्छा आता है। बट यहाँ पर सेलर ट्रैप होने के बावजूद भी मोमेंटम उतनी कुछ खास नहीं मिली। जिन्होंने स्कैल्पिंग की होगी वो 10-20 पॉइंट उन्हें मिली होगी, मैक्सिमम 30। तो इस Consolidation के पीछे साइकोलॉजी क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ कि एक ऐसा रेंज होता है जहाँ बायर्स को भी अच्छी प्राइस मिल रही है और सेलर्स को भी एक अच्छी प्राइस मिल रही है। दैट्स मीन सेलर अपने साइड से सोच रहे हैं कि अब मार्केट काफी ऊपर आ चुका है, अब हम लोग यहाँ से नया शॉर्ट कर सकते हैं, और बायर्स ये सोचते हैं कि प्राइस अब काफी ऊपर जा चुकी है, अब थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग हम लोग भी कर लेते हैं, जिसके कारण क्या होता है कि Consolidation जोन बन जाता है। तो डिपेंड करता है कि कौन किस पे भारी है, वो डिपेंड करेगा हमें या तो अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट मिल जाए या तो फिर इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन हो जाए, तब इससे पता चलेगा कि हमें कौन स्ट्रांग है। बिकॉज प्राइस एक्शन हम नहीं बनाते हैं, प्राइस एक्शन बिग प्लेयर्स बनाते हैं। तो जैसा कि सिनेरियो दिख रहा है कि मार्केट अभी टाइम करेक्शन लेगा, अगर बायर स्ट्रांग होंगे तो इस ट्रेंड लाइन पे आते ही मार्केट एक अच्छा खासा बुलिश मोमेंटम शो करेगा, और अगर सेलर स्ट्रांग होंगे तो मार्केट क्या करेगा, इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन कर देगा। बट मैं अभी भी कह रहा हूं जब तक ट्रेंड लाइन के साथ इस सपोर्ट का ब्रेकडाउन नहीं हो जाता हम लोग सेलिंग प्लान नहीं करेंगे, बिकॉज इसी सिनेरियो में रिटेलर्स ट्रैप हो जाते हैं। यहाँ पर मार्केट ने ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन दिया, नीचे सपोर्ट था, ट्रेंड लाइन का रिटेस्ट किया, कंटिन्यू किया, रिटेलर एंट्री ले लेते हैं और अगले ही पल मार्केट रिजेक्शन लेके ऊपर। तो ये गलती हमें नहीं करनी है। ओके, तो अभी भी सिनेरियो सेम है, लेवल सेम है, कोई लेवल में चेंजेस नहीं है। तो आज का प्राइस एक्शन अगर देखोगे, मार्केट गैप डाउन ओपन हुआ, पुल बैक लिया, ऊपर गया, वापस से सेलर एक्टिव हो गए, प्राइस को नीचे ले गए, यहाँ ट्रैप हुए, प्राइस फिर ऊपर, फिर सेलर एक्टिव हो गए। मे बी यहाँ पर फ्रेश पोजीशन बनाई जा रही है, चाहे सेलर्स के साइड से या फिर बायर्स के साइड से। ये हमारे द्वारा एक जस्ट प्रेडिक्शन है, डिपेंड करता है कि प्राइस एक्शन अब क्या बोलेगा। और साथ ही साथ अगर मैं ओपन इंटरेस्ट की बात करूं, चलते हैं उसके लिए एनएसई के ऑप्शन चेन चार्ट पर। ये रहा यहाँ पर आपकी 24 नवंबर 2022 की एक्सपायरी। लेट्स डाउन, ओके, तो अगर आप देखोगे यहाँ 42,500 पर कॉल साइड में सत्तर हज़ार के आसपास का ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है। दैट्स मीन इतने लोगों को लगता है कि प्राइस यहाँ से ऊपर नहीं जाएगी। और सेम अगर इधर देखोगे पुट के साइड में तो यहाँ लगभग बावन हज़ार के आसपास का बना हुआ है ओपन इंटरेस्ट और साथ ही साथ सत्रह हज़ार ऐड हुए हैं न्यू, बट कॉल के साइड के मुकाबले कम है। बिकॉज़ कॉल के साइड में अगर नए अगर देखोगे नए ओपन इंटरेस्ट बत्तीस हज़ार लगभग तैंतीस हज़ार ऐड हुए हैं, लेकिन पुट साइड में सिर्फ सत्रह हज़ार छः सौ बावन ऐड हुए हैं। जो पुट सेलर हैं, जो तेजड़िया लोग हैं, उनमें थोड़ी सी डाउट लग रही है कि वो थोड़ी अपनी पोजीशन कम रखे हुए हैं। और अगर 42,500 के ऊपर देखा जाए तो यहाँ पे सत्ताईस हज़ार के लगभग ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है, उसके ऊपर सोलह हज़ार है, फिर सोलह हज़ार है, और सबसे ज़्यादा जो बना है वो 43,000 पर है, जो कि है इकहत्तर हज़ार तीन सौ इक्यानवे। मतलब सारे सेलर इसके बाद 42,500 के बाद डायरेक्टली हैं 43,000 पर। लेकिन पुट साइड में अगर आप देखोगे कि यहाँ पर 15,000 है, 5,000 है, मतलब उतने स्ट्रांग नहीं लग रहे हैं ओआई के साइड में दोनों साइड से। अगर आप इस लेवल की बात करो तो उतने स्ट्रांग नहीं है, ना ही इधर स्ट्रांग है। और इसी के कारण, इतने कम ओआईज के कारण हमें मोमेंटम नहीं मिल रही है मार्केट में, बिकॉज जो कॉन्ट्रैक्ट्स हैं बायर्स और सेलर्स के बीच में बहुत कम है, जिसके कारण क्या है कि मोमेंटम नहीं है। अगर आप देखोगे कि मार्केट अगर निकल रहा है तो तेजी से नहीं कैंडल जा रही है, कैंडल स्लोली स्लोली बनते हुए जा रही है। अगर पहले से कंपैरिजन करोगे, अगर कैंडल बनती है, बुलिश इनगल्फिंग हो गई या फिर सेलर ट्रैप हो गए, तो अगली ही कैंडल बहुत तेजी से बनती है। दैट्स मीन ओपन हुई, छोटा सा पुल बैक सीधा ऊपर। बट अभी आप देखोगे कि कैंडल थोड़ी होल्ड करती है, ओपन हुई, थोड़ी सी पुल बैक ले रही है, होल्ड कर रही है। अगर पांच मिनट की कैंडल की बात करूं तो ओपन हुई, थोड़ी देर होल्ड कर रही है, तीन मिनट पास हो गया, उसके बाद से ऊपर निकलना शुरू कर रही है कैंडल। इसके पीछे का रीजन ही यही है कि कॉन्ट्रैक्ट्स कम बन रहे हैं मार्केट में। I hope you guys can understand this. ये थोड़ी सी एडवांस लेवल की डेटा हो गई। एनी विच वेज, अगर आप एक बिगिनर हो तो इस पर फिलहाल फोकस करने की जरूरत नहीं है, because we are not trading with hundred crore five hundred crore की, की इतनी डेटा देखने की जरूरत पड़ेगी हमें। Focus on the price action, one setup and risk management. Okay, ये बस मैंने आपको समझाने के लिए बता दिया कि इस तरह से मार्केट क्यों चल रहा है। अगर नहीं समझ में आ रहा कोई दिक्कत नहीं है, भूल जाओ, वापस चलते हैं हम banknifty के चार्ट पर। तो कल की प्लान क्या होगी हमारी, तो सेम प्लान अभी भी रहेगी। मार्केट टाइम करेक्शन ले रहा है यहाँ पर, क्योंकि मार्केट अभी तक Consolidation जोन में ही है। तो या तो एक मिनट पे स्कैल्पिंग करके Reversal प्लान कर लो, ब्रेकआउट तो प्लान करना भी मत, इवन ऑन स्कैल्पिंग, कि अगर मार्केट कल फ्लैट ओपन होता है, कंटिन्यू करता है, एक मिनट की कैंडल क्लोजिंग इस हाई के ऊपर मिल गई, अगर उसके बाद मार्केट एक रेड कैंडल बनाता है, buy up the red candle, stop loss आपका रेड कैंडल के नीचे होगा, ये आपका टारगेट हो जाएगा। स्कैल्पिंग ट्रेड है, छोटा एसएल छोटा प्रॉफिट। बड़े प्रॉफिट के लिए तो फिलहाल अभी नहीं सोचना है, क्योंकि ट्रैप होने के चांसेस लग रहे हैं या फिर आपका एसएल हिट करा के मार्केट ऊपर चला जाएगा। और साथ ही साथ क्या हो रहा है कि वीकली एक्सपायरी में ना अगर आप देखोगे वीकली एक्सपायरी में प्रीमियम ज़्यादा डिके हो रहे हैं as compare to monthly expiry. तो मैं आपको एक टिप दे रहा हूं कि अगर आपके पास थोड़ा ज़्यादा अमाउंट है और आप एक लॉट से ही ट्रेड करते हो तो try to do intraday in monthly expiry rather than weekly expiry, जिससे क्या हुआ कि वहां प्रीमियम आपको कम डिके देखने को मिलेगा। ओके, ऑल राइट, आपको यहां तक समझ में आ गया होगा। आगे देख लेते हैं। अगर मार्केट कल के ही टाइम पर फ्लैट ओपन होकर इस लेवल का रिटेस्ट कर देता है अगर, तो और यहाँ पर पिन बार या फिर बुलिश एनगल्फिंग बनती है तो हम लोग यहाँ से Reversal प्लान कर सकते हैं बाइंग साइड में। इस रेंज में अंदर अगर मार्केट घुसा यहाँ से Reversal होने के बाद तो हमें बढ़िया मोमेंटम मिल सकती है, बिकॉज ये ऑर्डर फिलिंग हो रही है। या फिर इस लेवल का ब्रेकडाउन करता है, रिटेस्ट करता है, तो हमें नीचे की तरफ भी एक मोमेंटम मिल सकती है, जिसमें से हमारा पहला टारगेट होगा ये स्विंग, या तो फिर इसी रेंज में रह जाएगा टाइम करेक्शन करते हुए जब तक कि ट्रेंड लाइन को टच नहीं कर देता। तो यही है हमारी कल की प्लानिंग। लाइक दोस्तों वीडियो को ज़रूर कर देना और अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर कर देना, और अगर आप चैनल पर नए हो तो मेक श्योर तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। Thank you.